हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसी टैबलेट के बारे में जो कि इरेक्टाइल डिसफंक्शन की शिकायत में यूज़ की जाती है या फिर सेक्सुअल टाइमिंग में कमी रहती है या ख़ास अंग में तनाव नहीं आता, तो आप इन सभी टैबलेट में से कोई एक ले सकते हैं। दोस्तों, यह चार टैबलेट होती है, sildanafil, tadalafil, verdinafil, avanafil. दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कौन सी टैबलेट लेनी चाहिए और इन सभी टैबलेट में क्या डिफरेंस होता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, आपको इंडिया में sildanafil, tadalafil आसानी से मिल जाती है और verdinafil और avanafil इंडिया में नहीं मिलती। यह टैबलेट आपको विदेश से किसी जानकार के थ्रू या फिर ऑनलाइन मंगानी पड़ेगी। और अब बात कर लेते हैं इनकी रिलीज़ की, यानी कि जान लेते हैं कौन सी टैबलेट कितनी पुरानी है और कौन सी कब लॉन्च हुई है, यानी कि कौन सी लेटेस्ट टैबलेट है। और avanafil अप्रैल 2012 में लॉन्च की गई है, जो कि लेटेस्ट है और इसके बाद कोई भी टैबलेट PDFI के रूप में नहीं आई है। और दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कौन सी टैबलेट किस ब्रांड नेम से मिलती है। तो आप देख सकते हैं sildanafil मिलती है वाइग्रा के नाम से, जो कि बहुत ज़्यादा फेमस है और आप सभी जानते होंगे, और इसको फाइज़र कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। और दोस्तों, यह manforce के नाम से भी बहुत ज़्यादा फेमस है। और verdinafil मिलती है लिविट्रो के नाम से, जो कि बायर फार्मा के द्वारा बनाई जाती है। और tadalafil मिलती है सियालिस के नाम से, जो कि लूपन कंपनी मैन्युफैक्चर करती है। और फ्रेंड्स, avanafil मिलती है एवेनियर के नाम से, जो कि सिप्ला कंपनी के थ्रू बनाई जाती है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं इनको लेने के सही तरीके कौन से होते हैं, यानी कि कब लेनी चाहिए। sildanafil को इंटरकोर्स से एक से दो घंटा पहले लेनी होती है और verdinafil को भी इंटरकोर्स से एक से दो घंटा पहले लेनी होती है। और बात करें tadalafil की, यह इंटरकोर्स से 30 से 60 मिनट पहले लेनी होती है, यह थोड़ा जल्दी काम कर लेती है। और avanafil को 10 से 15 मिनट पहले लेनी चाहिए, यह तुरंत काम करती है और बहुत ही एक्टिव होती है, लेने के तुरंत बाद ही असर करना शुरू कर देती है। अब बात कर लेते हैं एक्शन ऑफ ड्यूरेशन की, यानी कि कौन सी टैबलेट कितने समय पे तक असर करती है। sildanafil चार घंटे तक काम करती है और verdinafil चार से पाँच घंटे तक काम करती है। और दोस्तों, tadalafil बहत्तर घंटे तक काम कर सकती है, यानी कि तीन दिन तक इसका असर रहता है और यह सबसे लॉन्ग टाइम के लिए ली जाती है। सबसे ज़्यादा इसका असर रहता है, छत्तीस से बहत्तर घंटे तक आसानी से कवर कर लेती है। और प्रिकॉशन की बात करें तो sildanafil के ऊपर आपको कुछ नहीं खाना है और ना ही कोई अल्कोहल लेना चाहिए। और verdinafil के बाद भी आपको कुछ नहीं खाना है और ना ही खाना खाने के बाद तुरंत टैबलेट लेनी चाहिए, वरना आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट हो सकता है और ना ही यह टैबलेट अपना काम करेगी।
और बात करें tadalafil की तो अगर आपने कोई हल्का खाना खाया है तो आप इसको ले सकते हैं और दोनों के कंपेयर में ये थोड़ा सेफ होती है, इसको हाइपरटेंशन वाले व्यक्ति भी ले सकते हैं। और avanafil को भी खाने के साथ ले सकते हैं और इसमें अल्कोहल भी ले सकते हैं क्योंकि यह लेटेस्ट है और यह उसी के अकॉर्डिंग बनाई गई है। और बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट की। अगर आपने sildanafil ली है तो आपको हेडेक, वर्टिगो या फिर फ्लूसिंग जैसी दिक्कत होने के चांस रहते हैं, या यानी कि फ्लूसिंग का मतलब होता है कान और मुंह का लाल होना। और दोस्तों verdinafil भी सेम दिक्कत कोज कर सकती है। बात करें tadalafil की तो यह थोड़ी कम हार्मफुल होती है, यानी कि इन दोनों के मुकाबले थोड़ी कम हेडेक, वर्टिगो या फिर थोड़ा कम साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलेगा। और बात करें avanafil की तो यह सबसे कम हार्मफुल होती है, इसमें बहुत ही कम चांस रहते हैं हेडेक, वर्टिगो एंड फ्लशिंग के बहुत ही कम चांस होते हैं। दोस्तों वीडियो से आपने जाना है कि आपके लिए कौन सी टैबलेट बेहतर है। अगर आपको कम समय के लिए चाहिए तो आप avanafil ले सकते हैं और अगर आपको ज़्यादा समय के लिए चाहिए तो आप tadalafil ले सकते हैं, जो कि छत्तीस से बहत्तर घंटे तक आराम से कवर कर लेती है। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ सीखने को मिला है तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आपको ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियो मिलती रहेगी। Thank you so much watching for my video.